हेलो फ्रेंड्स, मैं उमंग कुमार आप सभी के लिए लेके आया हूँ बायोलॉजी की बेसिक्स। किसी के भी लाइफ में basic knowledge की बहुत ज़रूरत होती है। अगर आप किसी सब्जेक्ट को समझना चाहते हैं तो बेसिक्स आपको पता होना चाहिए। तो क्या होता है, उससे फ़ायदा बहुत है। आप उसके इंटरनल पॉइंट्स जितने भी होते हैं, मान लेते हैं कोई एक टॉपिक है, टॉपिक का एक बेसिक्स ओवरव्यू आपको पता है कि ये क्या होता है। लेकिन जैसे जैसे हायर क्लासेस में हम लोग बढ़ते जाएंगे तो वैसे उस टॉपिक का डीपली नॉलेज हमें मिलता जाएगा और वो डीपली नॉलेज तभी समझ में आएगा जब तक हमारा बेसिक्स क्लियर नहीं होगा। तो सबसे पहले बेसिक्स क्लियर करना ज़रूरी है और जब ये क्लियर हो जाता है तो फिर आंसर का फॉर्मुलेशंस हम अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, वो बहुत आसान हो जाता है। एक होता है याद करना और दूसरा होता है किसी चीज़ को समझकर लिखना। दोनों में वर्डिंग्स का बहुत डिफरेंस होता है। तो याद कर रहे हैं, बहुत बार ऐसा देखा गया है कि क्वेश्चन पेपर मिला, अब याद नहीं आ रहा है कि हमने क्या याद किया था, लेकिन जब आप समझ के आप उसको आंसर करेंगे तो एग्जैक्ट उस क्वेश्चन का एक्सप्रेशन आप पेपर पे उतार पाएंगे। मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ बायोलॉजी की बेसिक्स और इसमें आ, मैं क्लास इलेवेंथ से स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि टेंथ तक हमें साइंस पढ़ाया जाता है। आप सीबीएसई बोर्ड को देखिए या फिर किसी भी स्टेट बोर्ड को देख लीजिए, लेकिन आगे कोई अगर डॉक्टर प्रीफर करता है, नीट क्लियर करना चाहता है या फिर एग्ज़ाम में अच्छे अंक पाना चाहता है तो उसको बेसिक्स पता होना चाहिए, उसको क्लास इलेवेंथ बायोलॉजी का एक एक वर्ड पता होना चाहिए, क्लास ट्वेल्थ का एक एक वर्ड पता होना चाहिए और इसके लिए सबसे बेहतर बुक है एनसीईआरटी। तो मैं, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं इस एनसीईआरटी को आपके सामने इतना इजी कर दूं कि आप बस मेरी बातें सुनें और समझने की कोशिश करें और समझें कि क्या आ, आपको मिल पा रहा है। मुझे ये नहीं लगता कि आप इसके बाद आ, रटने में विश्वास करेंगे। हाँ, ये आप ज़रूर कर सकते हैं कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ आप एक बार आ, किताब पढ़ सकते हैं, ये ज़रूरी होता है। आप किताब पढ़िए, आप चीज़ों को समझिए, रिलेट कीजिए और मुझे जहाँ तक विश्वास है कि आ, हम लोग साथ हर एक चीज़ क्रैक करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं क्लास इलेवेंथ का फर्स्ट चैप्टर।